हाँ तो गाइस क्या चल रहा है PC Market के अंदर? क्या सच में अच्छे दिन आने वाले हैं? अगर आप एक pc build करने का सोच रहे हो तो क्या आपको रुकना चाहिए या फिर आपको रुकना भारी भी पड़ सकता है? तो इस वीडियो के एंड तक ना आपको सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा, लेकिन उसके पहले आपको ना इस वीडियो को एक लाइक कर देना है ताकि हमें भी पता चले आपके साथ हमारा बॉन्डिंग कितना स्ट्रांग है। साथ साथ अगर आपको इसी तरीके का gaming and PC tech video देखने में मजा आता है तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना है, press the bell icon to all notification. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तिमिर, आप देख रहे हो Loophole Tech यानी टेक की अंदर की बात। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे graphics card के बारे में, क्योंकि ये एक ना हॉट टॉपिक है, बहुत सारे वीडियोस आ रहा है। तो आखिर क्या चल रहा है, क्या सच में graphics card का प्राइस डाउन होने वाला है? तो मैं ना कुछ यहाँ पे आपको पॉइंट्स बताऊंगा जिसमें यहाँ पे इंडिकेशन आपको मिल जाएगा किस लिए यहाँ पे graphics card का प्राइस डाउन होने का बहुत ज्यादा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन आ रहा है। सबसे पहले रीजन, गवर्नमेंट का statement for digital currency. Although यहाँ पे गवर्नमेंट ने ऐसा नहीं कहा हम लोग यहाँ पे cryptocurrency को बैन कर देंगे, गवर्नमेंट ने कहा हम लोग यहाँ पे अपना एक नया डिजिटल करेंसी लाने वाले हैं। अब समहाउ इसको लोग क्या समझा क्या नहीं समझा, लेकिन इसके चलते ना जो cryptocurrency का पिक था वो यहाँ पे अचानक से डाउन हो गया है। तो ये सबसे बड़ा रीजन है cryptocurrency का जो बुल रन चल रहा था उसका यहाँ पे थोड़ा सा डाउन देखने को मिल रहा है। तो इसके चलते graphics card का जो प्राइस है यहाँ पे थोड़ा सा आपको लो देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो सबसे बड़ा रीजन है यहाँ पे graphics card का प्राइस कम हो सकता है वो है end of the bull run. अब देखो ये जो cryptocurrency है ना, यहाँ पे सबसे ज्यादा इथेरियम का माइनिंग होता है। अब ये इथेरियम हो गया, उसके साथ और भी बहुत सारे कॉइन आता है जिसका माइनिंग होता है, और इसका ना एक साइकिल चलता है जो यहाँ पे मतलब एक टाइम पे पिकअप पॉइंट आता है जहां पे यहाँ पे बहुत ज्यादा हाई चला जाता है, उसके बाद फिर से ये डाउन आके स्टेबल चलता है, फिर से ऐसा एक साइकिल चलता है और ये साइकिल चार से पांच साल के अंदर आता है। सबसे पहले यहाँ पे आया था 2017-18 के आसपास, और उसके बाद से ये ना डाउन होके एकदम से स्टेबल हो गया, उसके बाद फिर से अभी 2000 से 2021 के अंदर इसका बुल रन आ गया। तो ज्यादातर जो एक्सपर्ट होता है ना cryptocurrency को लेके या फिर स्टॉक मार्केट को लेके, इनका कहना ऐसा है कि अभी ये जो cryptocurrency का जो बुल रन है ये एंड होने वाला है और यहां पे ग्राफ नीचे की तरफ आने वाला है। तो अगर ऐसा होता है तो आपका जो graphics card का प्राइस है ये डेफिनेटली बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होगा, बहुत ज्यादा कम हो जाएगा अभी graphics card का प्राइस। तो इसीलिए यहाँ पे बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग रीजन आपको मिल सकता है क्यों graphics card का प्राइस कम होने का बहुत ज्यादा संभावना है आने वाले 2022 का दो तीन महीने के अंदर। तीन नंबर जो एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है वो है इसका कंपटीशन। इंटेल ना अभी एक graphics card लॉन्च करने के बारे में सोच रहा है और इसका अनाउंसमेंट भी हो गया है। इंटेल का नया वाला बजट कैटेगरी का graphics card आएगा जो है इंटेल का alchemist. अब ये वाला जो graphics card रहेगा ना इंटेल का, ये एकदम हाई एंड तो नहीं रहेगा जैसे आपका आरटीएक्स सीरीज का एनवीडिया का थर्टी नाइनटी आपको देखने को मिलता है, उस लेवल का नहीं रहेगा, लेकिन जो बजट सेगमेंट के अंदर आता है मिड रेंज graphics card, जैसे कि आपका थर्टी सिक्सटी हो गया, ठीक है, आपका ट्वेंटी सिक्सटी हो गया, इस तरीके का जो graphics card है उसके साथ यहाँ पे कंपटीशन देने वाला है इंटेल का नया alchemist graphics card. अब इसके चलते आपको तो कोई कंपटीशन देना ही है, क्योंकि अब तक देखो यहाँ पे एनवीडिया एंड एएमडी दोनों के अंदर ना कुछ ऐसा समझौता हुआ था कि भाई तू भी प्राइस कम मत कर, मैं भी प्राइस कम नहीं करूंगा। लेकिन बीच में यहाँ पे कूद गया है इंटेल कि भाई तुम दोनों को कम नहीं करना है, मैं कम कर दूंगा। और इसके चलते ना बाकी दोनों जो पार्टी था उसको भी कम करना है या फिर उसका कॉम्पिटिशन में कोई नया graphics card लाना है। तो इसलिए एएमडी का 6400 एंड 6500 XT जो graphics card है ये लॉन्च होने का बहुत ज्यादा चांसेस है। साथ साथ एनवीडिया की तरफ से जो 3050 सीरीज है ना इसका भी लॉन्च होने का चांस है। तो डेस्कटॉप लेवल पे 3050 आने का बहुत ज्यादा चांसेस है 2022 का कुछ चार पांच महीने के अंदर। अब देखो जब यहाँ पे तीनों graphics card आ जाएगा ना, इंटेल की तरफ से, एएमडी की तरफ से और यहाँ पे आपका एनवीडिया की तरफ से, तो मार्केट के अंदर कंपटीशन क्रिएट होगा। और जब कंपटीशन क्रिएट होता है तो कंज्यूमर को यहाँ पे फायदा होता है और यहाँ पे ना बजट भी बहुत ज्यादा कम होने वाला है, ठीक है। जो प्राइस अभी हाई चल रहा था वो यहाँ पे थोड़ा ज्यादा कम होगा। नेक्स्ट यहाँ पे चार नंबर जो रीजन मुझे लगता है वो है सिलिकॉन का शॉर्टेज रिकवरी। अब देखो सिलिकॉन का जो शॉर्टेज चल रहा था ना वो यहाँ पे माइनिंग की वजह से ही आया था, क्योंकि देखो मार्केट के अंदर जो डिमांड था वो बहुत ज्यादा बढ़ गया था। एक बंदा एक graphics card के जगह 10-20 graphics card ले रहा है, तो यहाँ पे सिलिकॉन का शॉर्टेज तो होगा ही भाई। जो मार्केट का डिमांड था उसके हिसाब से सिलिकॉन नहीं आ रहा था, तो यहाँ पे शॉर्टेज हो गया मार्केट के अंदर और यहाँ पे प्राइस हाइप हो चुका है। अब जब जाके यहाँ पे सिलिकॉन का शॉर्टेज थोड़ा बहुत रिकवर हो रहा है तब यहाँ पे चांसेस ऐसा है graphics card का जो स्टॉक है वो अभी आपको दुकान के अंदर, शॉप के अंदर मिलना शुरू हो जाएगा। तो अभी रिटेल शॉप के अंदर जो अवेलेबिलिटी है वो तो यहाँ पे स्टॉक आ चुका है, ठीक है, आना शुरू हो गया है। अब देखो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, रिटेलर शॉप का माइंडसेट क्या है। अब तक तो ये बहुत मोटा पैसा कमा लिया, ठीक है। रिटेलर शॉप यहाँ पे सोचता है कि मैं अभी भी हाई प्राइस पे बेचूंगा, तो शायद से कुछ कुछ एरिया पे आपको हाई प्राइस देखने को मिल सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस आपको यहाँ पे प्राइस कम होता दिखेगा। तो फाइनल कंक्लूजन ये है, PC market के अंदर जो graphics card का प्राइस है वो आने वाले चार पांच महीने के अंदर कम होने का बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांस है। अभी graphics card का तो हो गया, एक pc build करने के लिए आपको प्रोसेसर भी चाहिए। PC market के अंदर क्या चल रहा है प्रोसेसर का प्राइसिंग यहाँ पे और क्या होने वाला है, तो देखो प्रोसेसर का जो यहाँ पे कंपटीशन है यहाँ पे दो है, इंटेल एंड एएमडी। अब इंटेल का जो प्रोसेसर है वो आपको पहले से ही रीजनेबल प्राइस पे सही मिल रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है बहुत ज्यादा प्राइस आया है, मेरे हिसाब से अभी तो पहले से भी कम हो चुका है प्रोसेसर का प्राइस इंटेल के अंदर। तो बेस्ट वैल्यू फॉर मनी अभी आपको इंटेल तो दे ही रहा है। लेकिन एएमडी यहाँ पे क्या खेल खेल रहा था, उसका जैसे डोमिनेशन था पहले से, लोग यहाँ पे सोच रहा था कि भाई इंटेल के इंटेल से अच्छे यहाँ पे एएमडी है, ठीक है, तो एएमडी को ज्यादा प्रेफर कर रहा था और एएमडी यहाँ पे इसी का ही फायदा उठा के इसका जो प्रोसेसर का प्राइस है यहाँ पे बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। और साथ साथ यहाँ पे एएमडी का जो नया एपीयू आया था 5600, 5700G, तो इसको सेल करने के लिए ना एएमडी का जो प्रीवियस प्रोसेसर था, जो एपीयू था लाइक 2200G, 3200G, 3400G, 4350G, 4650G, इस सारे प्रोसेसर को एएमडी की तरफ से यहाँ पे मतलब डिसकंटिन्यू टाइप का कर दिया, वो लोग यहाँ पे सप्लाई नहीं कर रहा था। लेकिन अभी के टाइम ना 3400G, 3200G, 4650G ये सभी प्रोसेसर फिर से मार्केट के अंदर आ चुका है और इसको आप परचेस कर सकते हो।
प्राइस थोड़ा सा अभी भी हाई है, जो कि आने वाले टाइम पे कम हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे एएमडी का जो बजट कैटेगरी का बहुत अच्छा सीपीयू था 3100X, 3300X, 3500, 3500X, ये सारा प्रोसेसर भी यहाँ पे मतलब ऑलमोस्ट नहीं मिल रहा था मार्केट के अंदर। लेकिन अभी फिर से ये 3300X and 3500X ये सभी प्रोसेसर यहाँ पे मार्केट के अंदर अवेलेबल हो चुका है। राइजन 3600 का जो प्राइस है वो भी यहाँ पे कम हो चुका है बहुत ज्यादा पहले से। पहले तो बाईस बीस हजार का बिकता था, अभी यहाँ पे अठारह हजार का अंदर मिल रहा है। तो यहाँ पे ये सब हो रहा है, मतलब प्रोसेसर का प्राइस पहले से कम हुआ है और भी आने वाले टाइम पे कम होगा जब इंटेल का ट्वेल्व जनरेशन का बजट कैटेगरी का प्रोसेसर आएगा। इंटेल का I three twelve one hundred twelve one hundred F, I five twelve four hundred twelve four hundred F, जब ये सारे प्रोसेसर आएगा ना तब एएमडी का प्राइस और भी ज्यादा कम होगा। तब मार्केट के अंदर ना आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे बजट भी बहुत अच्छा आपको रिजनेबल मिलेगा। तो मेरे हिसाब से प्रोसेसर का प्राइस भी आने वाले टाइम पे चार पांच महीने के अंदर कम होने का बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस है। बाकी पीसी के जो सारे कंपोनेंट्स है, रैम हो गया, स्टोरेज हो गया, पीएसयू हो गया, कैबिनेट हो गया, इन सभी के प्राइसिंग इतने ज्यादा हाई नहीं हुआ है। ये सब ऐसा नॉर्मल हाई हुआ था, रैम का प्राइस हाई हुआ था, लेकिन वो अभी एकदम से स्टेबल हो गया है, लो आ गया है, इसको आप आराम से अभी परचेस कर सकते हो, काफी रीजनेबल प्राइस में मिल रहा है। तो बाकी कंपोनेंट पे कोई भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत था graphics card पे एंड प्रोसेसर पे। लेकिन फिलहाल मैं आपको ये बता सकता हूं, अगर आप pc build करने का सोच रहे हो तो थोड़ा सा वेट कर जाओ, ठीक है, क्योंकि आने वाले चार पांच महीने के अंदर 2022 के अंदर ना आपको बहुत अच्छा यहाँ पे प्राइसिंग मिलना मिलने वाला है और काफी अच्छा यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, वेरियस टाइप ऑफ ऑप्शन आपको मिलेगा जिसके अंदर से आप बेस्ट कंपोनेंट यहाँ पे निकाल सकते हो। और अगर आपको अभी एक pc build करना है जहां पे आप रुक नहीं सकते, अभी के लिए आपको काम चलाऊ करना है, तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा, अभी के लिए आप एक छह कोर बारह थ्रेड का प्रोसेसर ले लो जहां पे आपको एपीयू मिले, ठीक है, मतलब इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिले, आपको आपको graphics card ऐड करना नहीं है, वहां पे आई GPU पे आपका काम हो जाएगा। इन फ्यूचर graphics card का प्राइस तो कम होने ही वाला है, ठीक है, चार पांच महीने के बाद आप एक अच्छा graphics card लगा के उस pc build को ना बहुत अच्छा बना सकते हो। तो यही मेरा रिकमेंडेशन रहेगा। और अगर आप वेट कर सकते हो तो डेफिनेटली वेट कर जाओ, क्योंकि आपको प्रोसेसर भी और भी अच्छे अच्छे मिलने वाले हैं। तो यही था PC market का कुछ मेरा एनालिसिस। आई होप इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ फायदा होगा आपका डिसीजन मेकिंग में। बाकी आप बताओ आपको वीडियो कैसा लगा, नीचे कमेंट सेक्शन में जाके मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। मिलेंगे एक और पीसी टेक इसी तरीके का गेमिंग एंड पीसी वीडियो के साथ। तब तक keep smiling and always be happy.